हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD job में। RELIANCE SCHOOL शिक्षक भर्ती एक नया एडवर्टीजमेंट फिर से जारी कर दिया गया है। आप सभी जानते हैं अलग-अलग राज्यों में जो है इनके स्कूल चलाए जा रहे हैं अंबानी ग्रुप के द्वारा RELIANCE फाउंडेशन स्कूल के नाम से। तो जैसे पहले vacancy आई थी, आप लोगों को सूचना दी थी, बहुत सारे कैंडिडेट का सिलेक्शन भी हुआ था। यहाँ के जो पे स्केल है काफ़ी अच्छा रहता है, 70,000 से अधिक जो है सैलरी यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल जाती है पीजीटी के टीचर्स को। तो यहाँ पर जो vacancy आई है, नया विज्ञापन जो जारी किया गया है, वहाँ एनटीटी, पीआरटी, टीजीटी, पीजीटी, इसके अलावा भी अदर स्टाफ की vacancy है। तो अगर कोई भी कैंडिडेट अप्लाई करना चाहता है, यहाँ पर बहुत अच्छी सैलरी के साथ और काफ़ी अच्छा जो है एनवायरनमेंट आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलता है। तो अगर आप शिक्षक बनना चाहते हैं, RELIANCE फाउंडेशन स्कूल यहाँ पर पढ़ाना चाहते हैं, तो बिल्कुल आप लोगों को यहाँ पर अप्लाई ज़रूर करना चाहिए, क्योंकि फीस यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं लगेगी किसी भी कैंडिडेट की जो भी अप्लाई करना चाहते हैं। सभी सब्जेक्ट की vacancy है, अप्लाई ऑनलाइन ही करना होगा। कैसे अप्लाई करना है वो सारी चीज़ें आप लोगों को इस वीडियो के माध्यम से बताई जाएगी। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले विज्ञापन देखेंगे, अप्लाई कैसे करना है वो भी स्टेप बाय स्टेप मैं आप लोगों को बताऊंगी। तो सबसे पहले जो है आप लोगों को मेन वेबसाइट पर चले आना है, आरएफएस की, RELIANCE FOUNDATION SCHOOL। Right side में करियर सेक्शन आपको नजर आएगा, इस पर आप क्लिक करेंगे और उसके बाद जो है आपके सामने ये पूरा विज्ञापन होगा। बिल्कुल नया एडवर्टीजमेंट है, टीचिंग और नॉन टीचिंग स्टाफ दोनों के लिए है, ठीक है। उसके बाद अप्लाई करने के लिए क्या करना होगा, ऊपर देखें आप, to apply for staff position please click here. तो क्लिक here, इस पर आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है ये फॉर्म आ जाएगा। इसे आपको फिल करना है, बस इतना करना है और कोई भी फीस वगैरह आपको नहीं देनी है, यहाँ पर कोई फीस नहीं है, ठीक है। जब आप ये पूरा फिल कर लेंगे तो यहाँ पर सबमिट लिखा हुआ है लेफ्ट साइड में, ऊपर की साइड आप देखें सबमिट, इस पर क्लिक कर देंगे। अभी जो है यहाँ पर जैसे नेम के आगे स्टार है, सब्जेक्ट के आगे स्टार है, रेजिडेंस यानी आप कहाँ रहते हैं, आपका स्थायी पता, ये आप लिख देंगे। इसी तरीके से जो है बहुत सिंपल चीजें पूछी गई हैं, इसे आप फिल कर देंगे। जहां पर स्टार लगा हुआ है ये आपको जरूरी है भरना, इसे आप ब्लैंक नहीं छोड़ सकते। अब जो है सेकंड रो में लिखा है अदर इफ अदर, ऐसे ही दो बार और लिखा हुआ है, इसे आप ब्लैंक छोड़ सकते हैं, लिखना चाहें तो लिख दें और नहीं लिखेंगे अगर तो भी जो है सबमिट हो जाएगा, ठीक है। जिन पर स्टार लगा हुआ है इन्हें तो आपको फिल करना ही होगा, अदरवाइज सबमिट नहीं होगा, ठीक है। तो ये है आपका फॉर्म, फीस आपकी नहीं लगेगी। अब देख लेते हैं किस किस पोस्ट में कौन कौन से सब्जेक्ट की vacancy है। Reliance Foundation School invites applications for the following position. Assistant head mistress for pre primary and primary school के लिए, तो इसके लिए पोस्ट ग्रेजुएट होना होगा या फिर ग्रेजुएशन अगर आपके पास है, ग्रेजुएशन complete है आपकी और साथ में बीएड आपने कर रखा है, पाँच से सात साल का आपके पास अनुभव है, तो आप असिस्टेंट हेड मिस्ट्रेस के लिए बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। फ्रेशर बिल्कुल अप्लाई कर पाएँगे अदर पोस्ट के लिए, लेकिन असिस्टेंट हेड मिस्ट्रेस के लिए पाँच से लेकर सात साल तक का अनुभव चाहिए। प्री प्राइमरी टीचर्स पीपीआरटी, इसके लिए भी जो है इन्होंने क्वालिफिकेशन जो है हायर क्वालिफिकेशन मांगी है प्री प्राइमरी टीचर्स के लिए। ट्वेल्थ नहीं, ग्रेजुएशन या फिर पोस्ट ग्रेजुएट अगर आप हैं, साथ में आपने ई सी सी ई डी या एन टी टी कोर्स किया है तो बिल्कुल आप लोग यहाँ अप्लाई कर सकते हैं। लिखा हुआ है ई सी सी ई डी और एन इक्विवेलेंट क्वालिफिकेशन, इसके समकक्ष कोई योग्यता चलेगी, बिल्कुल एन टी टी वाले बिल्कुल अप्लाई कर पाएँगे। फिर है प्राइमरी टीचर्स के लिए PRT mother teacher one to four के टीचर के लिए भी जो है ग्रेजुएशन या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन साथ में बीएड। ये बहुत अच्छी vacancy है, सिलेक्शन बहुत जो है इसमें कैंडिडेट का होता है और काफी अच्छी सैलरी यहाँ पर मिलती भी है। नेक्स्ट जो है टीजीटी के टीचर्स के लिए ऑल सब्जेक्ट, सभी सब्जेक्ट की vacancy, आपका कोई भी सब्जेक्ट है ग्रेजुएशन के साथ में बीएड होना चाहिए या फिर आपने पोस्ट ग्रेजुएशन की है और साथ में बीएड। पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए सभी सब्जेक्ट की vacancy है, तो यहाँ पर भी जो है पोस्ट ग्रेजुएट और साथ में बीएड मांगा गया है। तो अभी हमने देखा, चाहे आप पीआरटी के लिए यहाँ पर अप्लाई करें या प्री प्राइमरी के लिए या फिर टीजीटी या पीजीटी के लिए, तो यहाँ पर आप लोग ग्रेजुएशन या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन आपका होना जरूरी है, साथ में बीएड होना जरूरी है। पोस्ट ग्रेजुएट टीचर के लिए post graduation plus BEd. Activity teacher जैसे art and craft, music, dance, drama, इसके लिए भी जो है ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन और इसके समकक्ष कोई क्वालिफिकेशन होनी चाहिए। योगा टीचर के लिए डिप्लोमा योगा में होना जरूरी है ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन के साथ में। स्पेशल एजुकेटर के लिए भी जो है बीएड चाहिए स्पेशल एजुकेशन में। करियर काउंसलर के लिए पोस्ट ग्रेजुएट या फिर graduate with diploma in career counselling. Librarian और असिस्टेंट लाइब्रेरियन, लाइब्रेरियन की vacancy है जिसमें ग्रेजुएशन या फिर post graduate in library and information science.
नेक्स्ट देखिए, असिस्टेंट आईटी मैनेजर के लिए ग्रेजुएशन या फिर पोस्ट ग्रेजुएशन और साथ में डिप्लोमा आईटी या कंप्यूटर साइंस का यहाँ पर जो है अनुभव मांगा गया है। एचआर मैनेजर के लिए भी जो है पाँच से सात का अनुभव चाहिए। मैनेजर एडमिनिस्ट्रेशन के लिए भी जो है अनुभव चाहिए। तो यहाँ पर आप देखें जो टीचिंग स्टाफ है उसके लिए बिल्कुल भी जो है अनुभव नहीं मांगा है, एक्सपीरियंस नहीं मांगा है। तो यहाँ पर फ्रेशर बिल्कुल अप्लाई कर पाएंगे, फ्रेशर कैंडिडेट बिल्कुल अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद जो है सैलरी की तो आप बिल्कुल टेंशन ना करें, सेवन्थ पे कमीशन के अकॉर्डिंग जो है सैलरी दी जाती है। नेक्स्ट जो है यहाँ पर दो vacancy और है, सेक्रेटरी की पोस्ट और अकाउंट असिस्टेंट की, जिसमें ग्रेजुएशन के साथ में दो या तीन साल का आपके पास अनुभव होना चाहिए सेक्रेटरी के लिए, और अकाउंट असिस्टेंट के लिए बीकॉम या एमकॉम। बीकॉम वालों के लिए बहुत कम जो है vacancy देखने को मिलती है। अगर कोई भी कैंडिडेट जिन्होंने बीकॉम या एमकॉम किया है, साथ में दो या तीन साल का जो है आपका इसमें अनुभव है, तो आप बिल्कुल आप अप्लाई कर दें। तो ये vacancy जो है अलग-अलग राज्यों की vacancy थी, वो मैंने आप लोगों को पहले भी बताई थी। फिलहाल जो ये vacancy है RELIANCE फाउंडेशन स्कूल, ये है नवी मुंबई, तो ये मुंबई से vacancy है। Interested candidate may apply online at, तो इस पर आप लोगों को अप्लाई करना है, मेन वेबसाइट पर चले आना है। इसका लिंक मैं आप लोगों को बिल्कुल डिस्क्रिप्शन बॉक्स के नीचे लिंक शेयर कर दिया जाएगा, ताकि आप लोग बिल्कुल यहाँ पर डायरेक्ट आ सके। और जैसे ही आप लोग इसे दोबारा से पढ़ लेंगे, यहाँ पर सबसे ऊपर लिखा है क्लिक here, अप्लाई करने के लिए इस पर क्लिक करना है, फिल करना है और सबमिट करना है। ठीक है, तो ये बहुत अच्छी vacancy है। कई बार कैंडिडेट सोच लेते हैं कि इतना दूर जो है वो जाना होगा, तो अगर आपको मैं बता दूं कि केंद्रीय विद्यालय की जो भी कैंडिडेट तैयारी करते हैं तो सिलेक्शन जो है वो बिल्कुल जरूरी नहीं है कि आप जहां रहते हैं सिलेक्शन जो है वो उसी एरिया में हो। केवीएस के जो टीचर्स हैं उनसे आप जो है वो पूछिएगा कि बहुत अलग-अलग जगह उनको काम करने का मौका मिला है, दूसरे राज्यों में भी जो है उनको जाना पड़ा है टीचिंग करने के लिए। तो जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड है बिल्कुल अप्लाई करें, समय से पहले अप्लाई करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.